प्रधान मंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी जी के नित्रत्व में एक बैब अफसाली गौर अफसाली संपन और संब्रिद्ध भारत का अंद्रमाण हो रहा है और उनका संकल्प है 2047 तक विक्षित भारत का निर्माण विक्षित भारत गाओं के विक्षित होने पर बनेगा गाओं के विक्षित हुए बिना नहीं बनेगा गाओं ना केवल विक्षित हो infrastructure की दृष्टी से बलके उनका तो संकल्प है गरीबी मुक्त गाओं आज मुझे प्रसनिता है ग्रामीन विकास और पंचायत राज संस्थान में आज बैठक में आने का अवसर मिला ग्रामीन विकास में इस संस्थान की अत्यंत महत्पूर्ण भूमिका है प्रधान मंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी जी के नितरत्व में एक बैभ अफसाली गौर अफसाली संपन और संव्रिद्ध भारत का अंद्रमाण हो रहा है और उनका संकल्प है दोजार सेंटालिस तक विक्सित भारत का निर्माण विक्सित भारत गाओं के विक्सित होने पर बने गाओं के विक्सित हुए बिना नहीं बने गाओं अनेकों ग्रामीन दिकास की योजनाओं का संचालन मोदी जी के नित्रत्म में हो रहा है और उनका संकल्प है गाओं ना के वल विक्सित हो इन्फ्रेस्ट्रक्चर की दृष्टी से बलके उनका तो संकल्प है गरीबी मुक्त गाओं पावर्टी फ्री विलेज और इसके लिए ग्रामीन दिकास और पंचे आतराज संस्थान एक ठिंक टैंक के रूप में काम करेगा ट्रेनिंग और कैपिसिटी बिल्डिंग के काम भी करेगा और बाकी संस्थाओं के साथ भी MOU करके और अच्छे जो विचार और कारिकम या जो चल रहे हैं कारिकम उनको और बहतर करने की पहल करेगा आज JNU के साथ भी उनका MOU हुआ है JNU अत्यंत प्रतुष्टित विश्वविद्धाले हैं यहां के बच्चों को यहां के अध्धन के आधार पर PhD प्रदान करने का काम करेगा और बाकी भी हमारी जितनी योजनाएं है उनका Impact Assessment उनमें सुधार और नई पहल उसके लिए भी सोच और विचारिय संस्थान देगा